Hello everyone, very good morning to all of you. आज के दिन की शुरुआत करेंगे 23 JANUARY 2022 के इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS के साथ। हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को अंत तक ध्यान से देखिएगा। पीडीएफ और टेलीग्राम दोनों का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इसलिए आप दोनों को अवेल कर सकते हो डिस्क्रिप्शन से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और आज के CURRENT AFFAIRS से सबसे पहले आप सभी को मेरी तरफ से नेताजी सुभाष चंद्र बोस जयंती की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आज का दिन है 23 JANUARY और 23 JANUARY को नेताजी सुभाष चंद्र बोस की बर्थ एनिवर्सरी। याद होगा पिछले साल भारत सरकार ने 23 JANUARY को पराक्रम दिवस के रूप में घोषित किया था, लेकिन इस बार क्या नया हो रहा है तो इस बार आज के दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा सुभाष चंद्र बोस का एक स्टैचू इनॉग्रेट किया जाना है। तो फिलहाल वो मैंने एक क्वेश्चन में भी डाला हुआ है, उसके बारे में अभी बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी हाल ही में बारबाडोस के प्रधानमंत्री के रूप में किसको री इलेक्ट किया गया है? तो बारबाडोस की प्रधानमंत्री पहले भी मिया मोटली थी, आपको कई बार बता चुका हूँ, और अभी बारबाडोस में इलेक्शन हुए हैं, एक बार फिर से वहाँ की जनता ने इनको चुना है। बारबाडोस के अंदर 30 सीटों पर चुनाव हुए और 30 की 30 सीटों पर हर जगह से ये जीती हैं, मतलब प्रचंड बहुमत, या फिर आप बोल सकते हो 100% मेजोरिटी इनको मिली है। और इनकी पार्टी का नाम क्या है तो ध्यान रखिएगा, इनकी पार्टी कहलाती है Barbados Labour Party. Labour Party. 56 वर्ष की इनकी उम्र है। और एक और आपको फैक्ट बताता हूँ बारबाडोस के बारे में। आपको पता है दुनिया का न्यूएस्ट रिपब्लिक कंट्री है बारबाडोस, मतलब कहने का सबसे नया गणतंत्र कंट्री है। और इस टाइम पर यह काफी टाइम से न्यूज में चल रहा है। आप देख रहे हो पिछले 2 महीनों से बारबाडोस के बारे में कई बार हम लोग बात कर चुके हैं। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। और कई लोगों को बारबाडोस पता नहीं होगा ये है कहां पर, तो यहां पर समझ लीजिए, ये है हमारा भारत, ठीक है, और ये हो गया अफ्रीका जब आप इधर आते हो, और इधर आ जाइए ऊपर, ये हो गया नॉर्थ अमेरिका और ये हो गया साउथ अमेरिका। नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका के बीच में जो ये छोटे-छोटे कंट्रीज हैं, ये सब क्या हैं? ये सब कैरेबियन कंट्रीज कहे जाते हैं। क्या कहलाते हैं? कैरेबियन कंट्रीज, जैसे कि वेस्ट इंडीज वगैरह, ये सब कैरेबियन कंट्रीज हैं। तो इसी में से ये वाला जो पर्टिकुलर पॉइंट है, ये, ये आपका बारबाडोस है, समझ गए। अब देखिए कई लोगों को ये लगता है कि साउथ अमेरिका के पास होने के की वजह से ये साउथ अमेरिका में कंसीडर किया जाता होगा, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है। जितने भी ये कैरेबियन कंट्रीज हैं ये कंसीडर किए जाते हैं नॉर्थ अमेरिका में। तो बारबाडोस भी किसका हिस्सा है? नॉर्थ अमेरिका का ही हिस्सा है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। कई बार स्टैटिक जीके में आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछ देता है, लाइक आपसे पूछ देगा बारबाडोस कौन से कॉन्टिनेंट में आता है, तो आप कंफ्यूज हो जाते हो, कई बार साउथ अमेरिका लगा देते हो, बट ध्यान रखिएगा नॉर्थ अमेरिका में कंट्री कंसीडर किए जाते हैं। कॉन्टिनेंट मैंने आपको अनअकैडमी प्लस में पढ़ाए हुए हैं, वहां पर यह चीज़ अच्छे से बताई थी। एंड बारबाडोस की कैपिटल क्या है? इसकी कैपिटल है ब्रिज टाउन। क्या बोलते हैं? Bridge town.
अगला क्वेश्चन है, ये कौन सा गाँव है जिसको अभी जम्मू कश्मीर के अंदर पहला मिल्क विलेज के रूप में डिक्लेयर कर दिया गया है? मतलब पहला दूध गाँव या दुग्ध गाँव इसको डिक्लेयर कर दिया गया है। तो ये है जेरी गाँव। क्या नाम है इसका? जेरी। और जेरी रईसी नाम के डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। अब देखो है क्या कि पूरे जम्मू कश्मीर के अंदर जेरी एक ऐसा गाँव है जहाँ पर सबसे बेहतरीन दुग्ध का उत्पादन किया जा रहा है या फिर सबसे ज्यादा यूनिट में दुग्ध का उत्पादन किया जा रहा है। इस गाँव के अंदर टोटल 370 गायें पाल रखी हैं लोगों ने और 370 गाँवों से 73 डेयरी यूनिट्स चलाई जा रही हैं। तो आपको पता ही है, भारत सरकार लगातार किसानों को बोलती रहती है कि आप अपनी, अ, जो प्रोडक्शन है उसमें डाइवर्सिफिकेशन लेकर आए। एग्रीकल्चर के अलावा भी और भी कई सारी चीज़ों पर ध्यान दीजिए, जैसे कि प्रोडक्शन, मिल्क प्रोडक्शन हो गया आपका और बी प्रोडक्शन हो गया, ठीक है, इस तरीके से। तो सरकार का कहना है कि केवल आप खेती पर ही निर्भर ना रहिए, आप दूध का उत्पादन भी करिए, आप पोल्ट्री प्रोडक्ट का उत्पादन करिए, जैसे कि, अ, अंडों का उत्पादन, मुर्गी पालन आप करिए। तो इस तरीके से क्या है कि डाइवर्सिटी आती है और जब भिन्नताएँ होती है हमारी इनकम में तो आपकी इनकम भी क्या हो जाती है, सुरक्षित हो जाती है। भाई सीधी सी बात है, तीन तरीके से अगर आपके पास इनकम आ रही है तो रिस्क भी तो कम हो गया ना। मान लीजिए इस साल आपकी इनकम खेती से नहीं हुई तो कम से कम आप दूध का उत्पादन कर रहे हो, उससे तो पैसा आ जाएगा ना। तो इस वजह से जेरी गाँव को फर्स्ट मिल्क विलेज के रूप में डिक्लेयर किया गया है और जम्मू कश्मीर के गवर्नर हैं इस टाइम पे मनोज सिन्हा। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा अनाउंस किया गया है कि 23 जनवरी मतलब आज के दिन नेताजी सुभाष चंद्र बोस का स्टैचू इनॉग्रेट किया जाएगा कौन सी जगह पर? तो आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इंडिया गेट में उद्घाटन करेंगे नेताजी सुभाष चंद्र बोस के इस स्टैचू का। आपको पता है इस स्टैचू की खास बात क्या है? ये होलोग्राम स्टैचू है। और होलोग्राम स्टैचू का मतलब क्या है? दिन में तो ये आपको इस तरीके से दिखेगा, लेकिन रात में भी ये आपको इस तरीके से चमकता हुआ दिखाई देगा। That's why it is known as hologram statue of Netaji Subhash Chandra Bose. एक और फैक्ट आपको बता दूँ, आप में से कई लोग जो लोग इंडिया गेट को विजिट कर चुके हैं या नहीं भी विजिट करती हैं, कर चुके हैं, तो आपको बताता हूँ। इंडिया गेट जब आप आते हैं तो यहाँ पर आपको अमर जवान ज्योति मिलती थी, जो कि हमेशा 24 घंटे जलती रहती थी। अब इस अमर जवान ज्योति को शिफ्ट कर दिया गया है कहाँ पर? नेशनल वॉर मेमोरियल में, जो कि इंडिया गेट के जस्ट पीछे बनाया गया था अभी 2 साल पहले। तो अब अमर जवान ज्योति चली गई है नेशनल वॉर मेमोरियल में, और यहाँ पर जहाँ पर अमर जवान ज्योति थी यहाँ पर नेताजी का स्टैचू आज इनॉग्रेट किया जाएगा। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे सारी बात यहाँ पर। और नेताजी ने अपनी पार्टी की स्थापना भी करी थी 1939 में, उन्नीस सौ उनतालीस में, जिसका नाम था ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक। ये चीज़ ध्यान रखिएगा, नेताजी की इस बार कौन सी बर्थ एनिवर्सरी मना रहे हैं? 125वीं बर्थ एनिवर्सरी मना रहे हैं हम लोग इस बार।
अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में एक किताब लॉन्च हुई है, इस किताब का नाम है the legend of Birsa Munda. ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये किताब लिखी गई है तुहिन ए सिन्हा के द्वारा। और बिरसा मुंडा बेसिकली एक ट्राइबल हीरो थे, या फिर आप बोल सकते हो पूरे भारत में एक ऐसे हीरो जिन्होंने ब्रिटिश राज से लड़ाई लड़ी थी अपने दम पर अकेले, और जिनके लिए कई सारी कहानियां उस टाइम पर नहीं लिखी गई, लेकिन आज की डेट में लोग पहचानने की कोशिश कर रहे हैं। और अच्छी बात यह है कि लगातार कई सारी किताबें बिरसा मुंडा के ऊपर आ भी रही हैं। बिरसा मुंडा वो थे जिन्होंने मुंडा ट्राइब के लिए ब्रिटिश राज से अकेले लोहा मोल लिया था और इन्होंने मुंडा ट्राइब के हितों की बात कही थी। उस टाइम पर ट्राइबल कम्युनिटीज को और ज़्यादा दबाने की कोशिश करी जाती थी, तो इस वजह से इन्होंने अपनी लड़ाई छेड़ी थी ब्रिटिश राज के अगेंस्ट। और यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिएगा, इस किताब को लॉन्च किसके द्वारा किया गया है? तो महाराष्ट्र के गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी ने इसको लॉन्च किया है और लिखा गया है तुहिन ए सिन्हा के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, who has become the first Indian to complete prestigious NASA programme. अभी हाल ही में पहली ऐसी भारतीय कौन बन गई हैं जिनके द्वारा नासा प्रोग्राम को कंप्लीट किया गया है? देखिए, नासा के द्वारा जो इनका सर्कुलर प्रोग्राम चलाया जाता है, इसको आज तक किसी भी भारतीय ने नहीं किया था। तो ये पहली ऐसी व्यक्ति बन गई हैं जानवी दानगेती। क्या नाम है? जानवी दानगेती, और ये आंध्र प्रदेश से बिलोंग करती हैं। नासा की अगर बात करें तो इसकी स्थापना 1958 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी और नासा के एडमिनिस्ट्रेटर हैं बिल नेल्सन। कौन है? Bill Nelson. पिछले ही साल इनको अपॉइंट किया गया है। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम की India's first youth climate champion के रूप में किसको डिक्लेयर किया गया है? मतलब कहने का यूएनडीपी की तरफ से भारत की पहली youth champion, youth climate champion के रूप में डिक्लेयर किया गया है किसको? तो ये जो आपको पिक्चर में दिख रही हैं, इनका नाम है प्राजक्ता कोली। अब देखिए, ये बेसिकली एक यूट्यूब कंटेंट क्रिएटर है। कहने का मतलब यह है कि यूट्यूब में ये वीडियोस बनाती हैं और लोगों को क्लाइमेट चेंजेस के बारे में बताती हैं। साथ में ये भी बताती हैं कि आप क्लाइमेट को बचाने के लिए किस तरीके के स्टेप्स ले सकते हो, आपको बेसिकली क्या-क्या करना चाहिए पॉल्यूशन से बचने के लिए, या पॉल्यूशन आप नहीं करना चाहते तो आप किस तरीके का जीवन जी सकते हो। ऐसे इन्होंने कई सारे प्रोग्राम यूट्यूब पर चलाए हुए हैं, जिसकी वजह से यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम ने इस साल 2022 में इनको यूथ क्लाइमेट चैंपियन के रूप में डिक्लेयर किया हुआ है। यूएनडीपी की स्थापना 1965 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क और इसके प्रेसिडेंट हैं एचिम स्टेनर। क्या नाम है? एचिम स्टेनर। अगला क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना ने अभी हाल ही में A S W exercise sea dragon 2022 में हिस्सा लिया है कौन से देश के साथ? तो सी ड्रैगन 2022 एक्सरसाइज भारतीय नौसेना ने करी है अमरीकी नौसेना के साथ। और ये है भारतीय सेना की वो टीम जिसने इसमें हिस्सा लिया और ये है अमरीकी सेना की वो टीम जिसने इसमें हिस्सा लिया।
इस एक्सरसाइज की खास बात यह थी कि दोनों की तरफ से इसमें इस एयरक्राफ्ट ने हिस्सा लिया है और ये एयरक्राफ्ट आपको याद आ रहा होगा, इसको बोलते हैं पी एट आई एयरक्राफ्ट, जिसको बोइंग कंपनी बनाती है। और ये वही एयरक्राफ्ट है जिसके लिए मंजूरी दी है अभी हाल ही में अमेरिकी सरकार ने कि ये एयरक्राफ्ट अमेरिका भारत को देगा। पहले से भी हमारे पास पी एट आई है, अभी भारत को और पी एट आई एयरक्राफ्ट चाहिए। तो इस पी एट आई एयरक्राफ्ट ने यहाँ पर दोनों कंट्रीज की तरफ से हिस्सा लिया है। और इसकी खास बात यह है कि पूरे चौदह दिन ये एक्सरसाइज चली है। पाँच JANUARY से इसकी शुरुआत हुई थी और ये बीस JANUARY को अभी हाल ही में ख़त्म हुई है। यहाँ पर आपसे वेन्यू भी पूछ सकता है कि इस बार सी ड्रैगन कहाँ पर हुई, तो अमेरिका में एक जगह है जिसको बोलते हैं गुआम, वहाँ पर यह हुई थी। इसके अलावा एक हफ्ते के बाद यहाँ पर दो देशों ने और हिस्सा लिया, एक तो कनाडा ने हिस्सा लिया था कुछ दिन के लिए और साथ में साउथ कोरिया ने भी हिस्सा लिया यहाँ पर कुछ दिन के लिए। अमेरिका में जे बिडेन की सरकार है और कैपिटल है वॉशिंगटन। श्रीलंका में जयवर्धने कोट्टे और कोलंबो है कैपिटल। जापान की कैपिटल टोक्यो और भारत की आपको पता ही है नई दिल्ली। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सी संस्था है जिसके द्वारा अभी हाल ही में banking on electric vehicle in India नाम की रिपोर्ट रिलीज करी गई है? तो इसको लॉन्च किया गया है रिपोर्ट को नीति आयोग के द्वारा। पहले तो आप ये समझ लीजिए ये रिपोर्ट बनाई किसके द्वारा गई है। एक इंस्टीट्यूट है जिसको बोलते हैं रॉकी माउंटेन इंस्टीट्यूट। क्या बोलते हैं? रॉकी माउंटेन इंस्टीट्यूट। इसके द्वारा ये रिपोर्ट बनाई गई और नीति आयोग ने इसको रिलीज किया। इस रिपोर्ट में यह बताया गया है कि भारत में इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स को बाजार में लाने के लिए किस तरीके से बैंक्स आगे बढ़ के अपना योगदान दे रहे हैं। जैसे कि एसबीआई सबसे पहले आया और एसबीआई ने ग्रीन कार लोन जारी किया, जिसके तहत एसबीआई ने कहा कि अगर आप हमसे इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल लेने के लिए लोन लेते हैं तो आप, हम आपको सस्ते दरों पर लोन देंगे। इसके अलावा साथ में इस रिपोर्ट के तहत यह बताया गया है कि सरकार टारगेट लेकर चल रही है कि 2025 तक इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल का मार्केट चालीस हजार करोड़ का हो जाना चाहिए। ये टारगेट लेकर चल रही है भारत सरकार। तो कहने का मतलब यह है कि इस रिपोर्ट में यह बताया गया है कि भारत सरकार और भारत के बैंक किस तरीके से अपना योगदान दे रहे हैं लगातार कि इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स को हमारे मार्केट में लगातार हमें प्रमोट करना है और बढ़ाते जाना है, क्योंकि तभी पेट्रोल और डीजल से चलने वाले जो वाहन हैं उनकी संख्या कम करी जा सकेगी, पॉल्यूशन से भी बचेंगे और जो एक्स्ट्रा खर्चा, एक्स्ट्रा बर्डन आपकी पॉकेट पर पड़ता है वो भी धीमे धीमे कम हो पाएगा। बट ये इंस्टेंट नहीं हो सकता, इसको अभी चेंज होने में करीब करीब दस साल लग जाएंगे। बाय द वे, नीति आयोग की स्थापना 2015 में करी गई थी और इसके चेयरपर्सन हमेशा प्रधानमंत्री होते हैं, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसके चेयरपर्सन हैं, वाइस चेयरपर्सन है डॉक्टर राजीव कुमार और इसके सीईओ हैं अमिताभ कांत। आरबीआई की स्थापना 1935 में करी गई, सेबी की स्थापना उन्नीस सौ बानवे और एसबीआई की स्थापना 1955। एसबीआई के चेयरपर्सन हैं दिनेश कुमार खारा, सेबी के हैं अजय त्यागी और आरबीआई के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास।
अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति जिनका नाम है सैटर्निनो देला फोन्ते गार्सिया, तो इनका अभी हाल ही में निधन हो गया। ये 112 वर्ष के थे। ये कौन से देश से बिलोंग करते थे सैटर्निनो? ये बिलोंग करते थे स्पेन से। तो स्पेन के नागरिक 112 वर्ष की उम्र में सैटर्निनो देला फुएंता गार्सिया अब नहीं रहे, इनका निधन हो गया। स्पेन की कैपिटल है मैड्रिड और स्पेन में इस टाइम पे सरकार किसकी चल रही है? यहाँ के प्रधानमंत्री हैं पेद्रो सेंचेज। क्या नाम है? Pedro Sanchez. Singapore की कैपिटल सिंगापुर सिटी, जापान की कैपिटल टोक्यो और जर्मनी की कैपिटल बर्लिन। ध्यान रखिएगा, अभी पिछले ही महीने जर्मनी में नए चांसलर अपॉइंट किए गए हैं और इनका नाम क्या है? ओलाफ स्कूल्स। क्या नाम है? Olaf Scholz. इन्होंने जर्मनी की चांसलर एंजेला मर्केल को सक्सीड किया है। जर्मनी में इलेक्शन हुए, एंजेला मर्केल को इन्होंने इलेक्शन में हराया और ओलाफ स्कूल्स बने हैं नए चांसलर। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में ये कौन से कॉमेडियन हैं जिनको इनकी कॉमेडी में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए Mark Twain life time achievement award से सम्मानित किया गया है? तो इस बार सम्मानित किए गए हैं, ये जो आपको पिक्चर में दिख रहे हैं, ये हैं जॉन स्टीवर्ट। इनको कॉमेडी में बेहतरीन कार्य करने के लिए Mark Twain life time achievement से सम्मानित किया गया है। और जॉन स्टीवर्ट जो है, स्टीवर्ट, ये अमरीकी कॉमेडियन है। पूरी दुनिया में ये तेईसवें ऐसे कॉमेडियन हैं जिनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और मार्क ट्वेन की अगर बात करें तो ये बेसिकली अमरीकी राइटर हुआ करते थे जिनके नाम पर यह अवार्ड दिया जाता है। और राइटर होने के अलावा ये एक लेक्चरर भी थे, पब्लिशर भी थे। बाय द वे, इनको अभी नॉमिनेट किया गया है, ये अवार्ड इनको 24 अप्रैल 2022 को दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में त्रिपुरा, मेघालय और मणिपुर ने कौन सी डेट को अपना 50वां स्थापना दिवस मनाया है? तो इन तीनों राज्यों की स्थापना मैं आपको बता दूं 21 JANUARY 1972 में करी गई थी। तो इस बार इन्होंने बहत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर से आप देख लीजिए 2022 चल रहा है ना, तो 50वां दिवस मनाया है इन्होंने। अब ये जो 50वां स्थापना दिवस है, ये जाहिर सी बात है ना, 21 को स्थापना हुई थी तो 21 को ही मनाएंगे। एंड त्रिपुरा में बिप्लब कुमार देब की सरकार है, मेघालय में कॉनरेड संगमा की सरकार है और मणिपुर में बीरेन्द्र सिंह की सरकार है। और एक अनदर थिंग, त्रिपुरा और मणिपुर इन दोनों का जो प्रिंसली स्टेट का प्रावधान है ये सरकार के द्वारा खत्म किया गया था 1949 में। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सा देश है जिसने अभी हाल ही में एक साथ 35 यूट्यूब चैनल और इसके अलावा कई सारे सोशल मीडिया अकाउंट्स को बैन कर दिया है? ये है भारत सरकार।
और हमारा मंत्रालय जिसको ministry of information and broadcasting बोलते हैं, इन्होंने टोटल 35 यूट्यूब चैनल और ये सोशल मीडिया अकाउंट्स बैन किए हैं। ये इसलिए कि ये ऐसे यूट्यूब चैनल और सोशल मीडिया अकाउंट्स थे जो कि भारत देश के खिलाफ फेक न्यूज़ फैला रहे थे और आसपास के जो दूसरे कंट्रीज़ हैं उनको सपोर्ट कर रहे थे। और आगे आने वाले टाइम में भारत सरकार ने क्लियर कर दिया है कि किसी का भी अकाउंट बैन हो सकता है जो कि कंट्री के अगेंस्ट बात करेगा और आसपास के कंट्रीज़ को सपोर्ट करेगा। और इस टाइम पर यह मंत्रालय किसके पास है? Ministry of information and broadcasting. क्या आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हो? आज का आपसे यही सवाल है। और कल जो मैंने आपसे सवाल पूछा था उसका जवाब आप लोगों ने दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और मुझे खुशी होती है जब आप लोग पार्ट लेते हो, मैं आपसे कुछ पूछता हूँ, आप लोग उसका आंसर करते हो। पाकिस्तान में इस टाइम पे इमरान खान की सरकार है, भारत में नरेंद्र मोदी की सरकार है, रशिया में व्लादिमीर पुतिन की सरकार है और यूक्रेन में व्लादिमीर जेलेंस्की की सरकार है। यूक्रेन की कैपिटल है कीव, रशिया की मॉस्को, भारत की नई दिल्ली और पाकिस्तान की इस्लामाबाद। अगला क्वेश्चन है, who has inaugurated circuit house near Somnath temple. Gujarat में जो सोमनाथ मंदिर है उसके पास अभी हाल ही में एक नए सर्किट हाउस की स्थापना करी गई है, किसके द्वारा? तो इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया है। इस सर्किट हाउस के अंदर टोटल 48 कमरे हैं और इसको बनाया गया है 15,000 स्क्वायर मीटर में और इसको जो बनाकर तैयार किया गया है इसके लिए 30 करोड़ की लागत लगी है। अब ये सर्किट हाउस बनाए क्यों जाते हैं? तो ध्यान रखिए, ब्यूरोक्रेट्स को रुकाने के लिए एक तरीके से गेस्ट हाउस के रूप में इन सर्किट हाउस का यूज किया जाता है। और ब्यूरोक्रेट के अलावा जैसे मान लीजिए कल को कोई इंटरनेशनल समिट होता है तो दूसरे देश के कई सारे लीडर्स जब आते हैं तो उनको भी यहाँ पर ठहराने का काम किया जाएगा। तो एक तरीके से पॉलिटिकल पार्टीज के लिए तो नहीं आप बोल सकते हो, इंटरनेशनल समिट्स में और ब्यूरोक्रेट्स के लिए गेस्ट हाउस के रूप में इसको यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, who has been appointed as the managing director of National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited. अभी हाल ही में भारत के राष्ट्रीय राजमार्ग और अवसंरचना विकास निगम लिमिटेड के एमडी के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? तो अब से एमडी होंगे चंचल कुमार जी और ये सीनियर आईएएस अधिकारी हैं, उन्नीस सौ बानवे बैच के, बिहार कैडर है इनका। और एनएचआईडीसीएल की बात करें तो इसकी स्थापना 2014 में करी गई थी, इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली। और देखिए जो एनएचएआई है ना, National Highway Authority of India, इनका तो सीधा सीधा काम है कि भारत में राजमार्गों की स्थापना करना, मतलब हाईवेज, नेशनल हाईवेज को बनाना। लेकिन जो एनएचआईडीसीएल है इनका काम यह है कि ये एनएचएआई को प्लान बनाकर देते हैं कि किस तरीके के नेशनल हाईवेज होंगे, किस तरीके से एक नेशनल हाईवे दूसरे नेशनल हाईवे को कहां पर कनेक्ट करेगा, ये सारा प्लान एनएचएआई को ये बनाकर देते हैं। तब जाकर एनएचएआई उस पर काम करता है और सीधे-सीधे डेवलपमेंट स्टार्ट करता है।
अगला क्वेश्चन है, ये कौन सा बैंक है जिसके द्वारा अभी हाल ही में Platina fixed deposit policy launch करी गई है, एफडी लॉन्च करी गई है, और ये एफडी का नाम है प्लेटिना। तो प्लेटिना नाम की एफडी लॉन्च करी है उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक ने। अब इस एफडी के तहत समझ लीजिए क्या है प्रावधान। उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक कहता है कि अगर आप प्लेटिना एफडी हमसे कराते हो तो अगर आप एक आम नागरिक हो तो आपको हम 7.05 इंटरेस्ट रेट देंगे एफडी पर, और अगर आप सीनियर सिटीजन हो तो हम आपको ज़्यादा देंगे, 7.80% के हिसाब से इंटरेस्ट देंगे। आप इसमें मिनिमम एफडी 20 लाख की करा सकते हो, 20 लाख से कम की एफडी नहीं करा सकते हो, और मैक्सिमम आप करा सकते हो 2 करोड़ तक की है एफडी। ये प्रावधान है इसके तहत। उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक, इसकी स्थापना 2017 में करी गई थी। ये बहुत नया बैंक है बिल्कुल, और इसका हेडक्वार्टर है बैंगलोर। और आपको पता है इसके सीईओ कौन है? अभी दिसंबर के ही महीने में 20 दिसंबर के आसपास इनको अपॉइंट किया गया है। कई लोगों को ध्यान नहीं होगा, आप ध्यान रख लीजिएगा। इनका नाम है इतरा डेविस। क्या नाम है? इतरा डेविस। ये अपॉइंट किए गए थे सीईओ दिसंबर के महीने में। करंट अफेयर में पढ़ाया भी था ये क्वेश्चन। एंड जेएनके बैंक का हेडक्वार्टर है श्रीनगर, पंजाब नेशनल बैंक नई दिल्ली और बैंक ऑफ बड़ौदा वडोदरा। उम्मीद करता हूं सभी क्वेश्चन क्लियर हो गए होंगे। फर्दर कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। आज की बात यहीं तक रहेगी। Bye bye, take care, have a nice day. आपका दिन मंगलमय हो।